बुढ़ापे में आराम से रहने हेतु सुझाव। सुबह की सैर बहुत ज़रूरी है। समय से खुद को ढंग से विश्राम दे, कम बोले, सुखी और निरोगी रहिए, खाने पीने में संतोषी रहिए, प्रभु का स्मरण करिए, प्राकृतिक जीवन शैली अपनाए, बहू बेटी के कार्य में दखल ना दे, मनचाही वस्तु न मिलने पर क्रोध ना करे, अपनी इच्छा पूर्ण कराने की कोशिश न करे, अपनी धन संपत्ति का बार बार बखान ना करे, अपने परिवार की समस्याएँ दूसरों के सामने ना रखे, घर पर आए व्यक्ति से अपने घर की कोई बुराई ना करे, अपने स्वास्थ्य के अनुसार घर के कामों में सहयोग करे, बुढ़ापा में कष्ट को कर्म फल समझकर खुशी खुशी सहन करे। एक यह आशा न करे कि यह हर काम हमसे पूछ कर ही किया जाए। सही खान पान अपनाइए। बुढ़ापे में सही खान पान बहुत ज़रूरी होता है। अपने आहार में पौष्टिक तत्वों को शामिल करें और अधिक मात्रा में तेल, चीनी, नमक और वसा वाले भोजन को बचाइए। स्वस्थ व्यवहार बनाइए। स्वस्थ व्यवहार के लिए नियमित नींद लें, स्ट्रेस कम करें, अपनी सामान्य स्वास्थ्य की देखभाल करें और नियमित चेकअप कराते रहिए। नियमित व्यायाम करें। बुढ़ापे में व्यायाम करना बहुत महत्वपूर्ण होता है। इससे शरीर की संरचना मजबूत रहती है और मांसपेशियाँ का दुर्व्यवहार नहीं होता। नियमित व्यायाम से बुढ़ापे में जोड़ों का दर्द भी कम होता है। ध्यान रहे कि प्रभु की कृपा से ही सब कुछ प्राप्त हुआ है। खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाना है। दोस्तों और परिवार से संपर्क बनाए रखें। बुढ़ापा में एकांत और अकेलापन आम बात होती है। इससे बचने के लिए दोस्तों और परिवार से संपर्क बनाए रखें ताकि आप खुश रहे और उनसे बातचीत कर सकें। बुढ़ापा में मनोरंजन का सबसे स्वस्थ विकल्प हो सकता है। इससे आपका मन खुश रहेगा और तनाव भी कम होगा। नियमित चेकअप करा कराए। बुढ़ापे में नियमित चेकअप करवाना बेहद आवश्यक होता है। आपको नियमित रूप से चेकअप कराने से अपने शरीर के किसी भी समस्या का समय से समय पर पता चलता है, जो बाद में बड़ी समस्याओं में बदल सकती है। अपने बच्चों और परिवार से जुड़े रहे। अपने बच्चे और परिवार से जुड़े रहना बुढ़ापे में सुखी रहने का एक बहुत ही अहम तरीका है।
बहू बेटी के कटु वचन सुनकर शांत हो जाइए, कोई परिउत्तर न दे। बहू बेटी तथा उनके बच्चों से प्रेम का व्यवहार करें। इन सुझावों का पालन करने से आप बुढ़ापे में आराम से रह सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube channel SK Sharma double two six eight को subscribe ज़रूर करें और लाइक शेयर करना न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।